वेल्कम बैक विद देनाद टेक्नलोजिकल वीडियो दिस इस सीड और वाचिंग ड्रेक्टेक 6 वी द फर्स तुनौ तो बता है दोस्तो आपने इस वीडियो पर क्लिक क्यों किया है क्योंकि आपको टेक्निकल चीजे बहुत पसंद है तो यही वो जगह है दोस्तो जहाँ पर आपको ऐसी छोट छोटी टेक्ट वीडियोस मिलेंगे तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो पर लाइक करना ना भूले ताकि फ्यूचर में आने वाली सारी कंटेंट आपको मिलते रहे और आपको यह वीडियो भी अच्छा लगेगा अच्छा लगे तो प्लीज लाइक्स, कॉमेंट्स और शेयर करना मत भूले डिनेस का मतलब होता है डॉमेंड नीम सिस्टेम तो आज की इस वीडियो पर मैं आपसे डॉमेंड नीम सिस्टेम के बारे में बात नहीं करूँगा बलकि उसको हैक कैसे केडाता है उसके बारे मैं बताऊंगा आपको अगर आपको डिनेस के बारे में ज्यादा नहीं पता तो आप प्लीज गूगल पर या तो फिर यूटूब पर रिसर्च कर लिजिए और इस वीडियो पर मैं डिरेक्ट आपको बताऊंगो कैसे हैक करना है For example, अगर आपको facebook.com पर जना है तो आप क्या करेंगे अपने browser पर जाकर facebook.com लेकर सर्च करेंगे पर आपको पता है आपके browser को facebook, google ये सब क्या है ये पता ही नहीं है उसको समझाता है तो सिर्फ IP address इसलिए क्या होता है आपके system में एक host नाम की file होती है जहाँ पर हर एक domain name का एक अलग सा IP address होता है तो browser को तो IP address समझाता है तो वो क्या करता है host file में जाकर सर्च करता है कि suppose facebook का related IP address क्या है अगर उसको host file में वो IP address मिलता है तो वो ही IP address पे चला जाता है और आपका facebook जो है वो open हो जाता है और अगर host file में उसको कोई IP address नहीं मिलता तब क्या होता है local DNS पे जाकर सर्च करता है कि वहाँ पर इस नाम का कोई IP address है या नहीं अगर वहाँ पर भी नहीं होता तो वो public DNS पर जाती है और वहाँ पर जाकर सर्च करता है कि इसका IP address क्या है तो इसी तरह DNS जो है वो काम करती है तो इसी तरह हर एक address IP address के साथ जुड़ा होता है तो हम आज इस वीडियो पर होस्ट फाइल में जाकर देखेंगे कि कैसे हम IP address जो है वो चेंज कर सकते है ताकि हम कोई भी address को किसी और address के साथ redirect कर सकते हैं सब उस हमको Facebook पर जाना है पर हमने क्या किया वहाँ पर ऐसा एक IP address डाल दिया आप क्लिक करेंगे facebook.com पर खुल जाएगा कुछ और चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है आपको आपके ब्राउजर पर जाना है और वहाँ पर सब्समान लीजिए facebook.com जो है वो सर्च करनी है फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका facebook पीज जो है वो open हो रहा है अभी आपको इसको मिनिवेज करके notepad पर राइट क्लिक करके run as administration करना है फिर यह open हो जाने के बाद आपको file में जाना है उसके बाद open पर जाकर OS पर जाना होगा उसके बाद यहाँ पर OS windows पर जाना है फिर आपको system 32 नाम की यहाँ पर जाना है फिर आपको drivers पर जाना होगा फिर आपको etc पर जाना है और इस text document को all files में convert करनी है और फिर ok कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका host नाम का file जो है वो मिलगा है यहाँ पर क्लिक कर दीजिए फिर यह आगया notepad पर अभी यहाँ पर आपको जो भी IP address लिखना है आप लिख दीजिए मैं यह IP address ऐसे ही लिख रहा हूँ आप कोई भी लिख सकते हैं और इस IP address के under facebook.com आपको भी ऐसे ही लिखना है इसको save कर देनी है तो यह save हो गए है अभी मैं ब्राउजर पर जाकर फिर से search करके दिखाता हूँ facebook.com हाँ तो आप देख सकते हैं आपका जो website है वो खूल नहीं रहा है इसका मतलब IP जो है वो गलत है आप यहाँ पर अगर अपना IP address देंगे तो facebook जो है वो आपके website पर redirect हो जाएगा thank you